हेलो फ्रेंड्स तो हमारे आज का टॉपिक है जो MSc zoology third sem के स्टूडेंट के लिए है। तो हमारा आज का टॉपिक है community of the environment their structure and significance. इसका सिनॉप्सिस है definition, classification of community, naming of community, structure of community. Fifth point है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कम्युनिटी। इसकी डेफिनेशन है किसी भी क्षेत्र में विभिन्न जीव जातियों के साथ साथ रहने की कम्युनिटी, इसमें उस क्षेत्र की वनस्पति और जंतु समूह सम्मिलित होते हैं जो परस्पर एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं। सेकेंड है क्लासिफिकेशन ऑफ कम्युनिटी। क्लार्क ने कम्युनिटी को आवास, जलीय संगठन, वर्गीकरण के आधार पर निम्नलिखित प्रकार में विभाजित किया। फर्स्ट है स्पूस बायोसिनोम। इस प्रकार की कम्युनिटी में एक अथवा कुछ जातियां अन्य जातियों की उपस्थिति निर्धारित करती हैं। सेकंड है ओक हिकोरी बायोसिनोस। इसमें क्षेत्र के भौतिक पदार्थ अन्य जातियों की उपस्थिति का नियंत्रण करते हैं, जैसे ओक तथा हिकरी वृक्षों के घने समुदाय। ऊर्जा परिवहन के आधार पर सभी समुदायों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। फर्स्ट है मेजर कम्युनिटी। इस प्रकार की कम्युनिटी पड़ोसी कम्युनिटी पर निर्भर नहीं रहते हैं तथा पूर्णतः आत्मनिर्भर एवं स्वयं में संपूर्ण होते हैं। सेकंड है माइनर कम्युनिटी। इस प्रकार की कम्युनिटी कम या अधिक अपने पड़ोसी कम्युनिटी पर निर्भर करते हैं। थर्ड पॉइंट है नेमिंग नेमिंग ऑफ कम्युनिटी। इसमें फर्स्ट है जातियों के संगठन के आधार पर। इस प्रकार की नामकरण एवं वर्गीकरण विधि के लिए एकल कम्युनिटी के अध्ययन की आवश्यकता है। सेकंड है आवास पर आधारित। आवास के आधार पर भी कम्युनिटी का नामकरण किया जाता है। थर्ड है सा, सामुद्रिकी पर आधारित। सामुद्रिकी द्वारा वर्गीकरण किसी भी क्षेत्र में दोनों प्राणियों एवं पौधों से संबंधित होता है। फोर्थ पॉइंट है स्ट्रक्चर ऑफ कम्युनिटी। कम्युनिटी की स्ट्रक्चर यूनिट है उत्पादक, उपभोक्ता तथा अपघटक। फर्स्ट है उत्पादक, प्रो प्रोड्यूसर। इसमें वे सभी हरे पौधे आते हैं जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। सेकंड है उपभोक्ता यानी कंज्यूमर। ये अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, भोजन के लिए पौधों पर डिपेंड होते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है प्राइमरी कंज्यूमर। ये शाकाहारी प्राणी होते हैं जो शाकाहारी वनस्पतियों को खाते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी।
गाय, बकरी, शशक आदि। सेकंड है सेकेंडरी कंज्यूमर। ये मांसाहारी प्राणी होते हैं जो शाकाहारी प्राणियों को खाते हैं, जैसे शेर, चीता आदि। थर्ड है टर, टर्सरी कंज्यूमर। इसमें वे मांसाहारी प्राणी होते हैं जो अन्य शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों प्रकार के जंतुओं को खाते हैं, जैसे सर्प, गिद्ध आदि। अब इसमें थर्ड पॉइंट है अपघटक यानी डीकम्पोसर। इसमें वे सूक्ष्म जीवाणु आते हैं जो मृत कार्बनिक पदार्थों को सा, के साथ गलाकर विघटित कर देते हैं। फिफ्थ पॉइंट है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कम्युनिटी। फर्स्ट है इसमें जाति विविधता यानी स्पीशीज डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी। जीव कम्युनिटी में वनस्पतियों एवं प्राणियों की विभिन्न जातियां होती हैं। किसी भी एक कम्युनिटी में अनेक प्रकार के कीट पक्षी होते हैं, स्तनी प्राणी होते हैं। उदाहरण के लिए उष्णकटिबंधीय वन कम्युनिटी में हजारों प्रकार की जातियां होती हैं। सेकंड है प्रभाविता यानी डोमिनेंस। एक कम्युनिटी में पाए जाने वाली सौ जातियों के सदस्यों में से कुछ जातियों के सदस्य ही अपेक्षाकृत अपने आकार, संरचना एवं कार्यों के द्वारा विशेष प्रभाव डालते हैं। थर्ड है पोषण संरचना यानी ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। कम्युनिटी में कुछ जीव शाकाहारी प्रवृत्ति के होते हैं, कुछ मांसाहारी होते हैं। फोर्थ पॉइंट है स्तरीकरण यानी स्ट्रैटिफिकेशन। उष्णकटिबंधीय वनों में सामुदायिक स्तरीकरण स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। ऐसे वनों में कुछ प्राणी जातियां पृथ्वी पर निवास करती हैं तथा अनेक छोटे झाड़ीदार वृक्षों पर, लेकिन कुछ प्राणी जातियां घने पेड़ों की शिखर शाखाओं पर आवास करती हैं।